Hyper pigmentation, melasma, pimples के जिद्दी दाग, फेयरनेस और ग्लोइंग बढ़ाने के लिए आज हम एक ayurvedic medicine का यूज़ करेंगे, जो हमें अंदर से पेट में लेना है और ऊपर से एक फेस मास्क के तौर पर भी यूज़ करना है। ये हम जैसे भी अंदर से लेते हैं तो ये हमारे स्किन को अंदर से रिपेयर करता है, क्योंकि pigmentation ये एक डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम है जिसका हमें जड़ में जाकर ही ट्रीटमेंट लेना होगा। तो इस पर ये मेडिसिन काफ़ी अच्छे से वर्क करती है और कुछ ही दिनों में हमारा स्किन ग्लो बढ़ाने में, पिंपल्स के जिद्दी दाग मिटाने में, pigmentation के दाग मिटाने में हेल्प करता है। आप भी इसका यूज़ कर सकते हैं। इसे किस प्रकार से लेना है और किस प्रकार से मास्क के तौर पर इसका यूज़ करना है वो भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंग्रेडिएंट में हम कस्तूरी हल्दी का यूज़ करेंगे। आधा स्पून कस्तूरी हल्दी हल्दी एक बाउल में हमें लेना है। ये जो कस्तूरी हल्दी होती है ये हमारे डार्क स्पॉट को कम करती है। pigmentation के पिंपल्स के बाद जो दाग छूट जाते हैं उसे क्लियर करने में और स्किन ग्लो बढ़ाने में, फेयरनेस बढ़ाने में बेहद फ़ायदेमंद होती है। हम इसमें ऐड करेंगे हमारा ayurvedic medicine जो हमारे फेस मास्क की जान है। एक स्पून मुलेठी पाउडर हमें इसमें ऐड करना है। मुलेठी पाउडर में ग्लाब्राडिन नाम का एक यूनिक कंपाउंड पाया जाता है जो हमारे स्किन पर जो भी ज़िद्दी दाग होते हैं, pigmentation, मेलाज्मा, पिंपल्स के बाद जो दाग छूट जाते हैं उसे मिटाने में, आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल होते हैं उसे मिटाने में बेहद फ़ायदेमंद होता है। हमारी बॉडी में टायरोसिनेस नाम का एंजाइम होता है। जैसे भी सूर्य की अतिनील किरणें हमारी बॉडी पर पड़ती है तो स्किन में pigmentation बढ़ने लगता है। लेकिन मुलेठी पाउडर का हम यूज़ करेंगे तो इसमें जो यूनिक कंपाउंड ग्लैब्राडिन होता है वो इसे रोक लगाता है और तुरंत हमारे स्किन पर जो भी दाग होते हैं उसे रोकने में हेल्प करता है। हम इसमें यूज़ करेंगे एक स्पून मुल्तानी मिट्टी। समर के लिए काफ़ी बेस्ट होती है, डेड स्किन को रिमूव करती है, हमारे मास्क को ये एक बाइंडिंग देती है, स्किन को टाइट करती है, फाइन लाइन रिंकल्स की प्रॉब्लम को क्लियर करती है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को रिमूव करने में हेल्प करती है। हमारे ओपन पोर्स में जो भी धूल मिट्टी के कण, एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसे खींच के बाहर निकालती है और अनइवन स्किन की प्रॉब्लम को भी क्लियर करती है। फेस मास्क बनाने के लिए हमने जो कस्तूरी हल्दी, मुल्तानी मिट्टी और मुलेठी पाउडर का इसमें यूज़ किया है, तीनों मैंने इलेशियस कंपनी के ही यूज़ किए हैं, क्योंकि इन्होंने जो भी पाउडर बनाया है वो काफ़ी स्मूथ बनाया है। इसका कोई भी हमारे स्किन पर रैशेस नहीं आता है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं है और हर एक स्किन टाइप पर ये सूट करता है, इसलिए मैंने यही यूज़ किया है। आप अगर परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया है, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। ये तीनों चीज़ों का हमें थोड़ा थोड़ा रॉ मिल्क, कच्चा दूध जो होता है, दूध गर्म करने से पहले हमें रॉ मिल्क निकाल लेना है। अगर आप दूध गर्म कर चुके हैं तो फ्रिज में थोड़ा ठंडा करने के लिए रख देना है और ये फेस मास्क बनाने के लिए इसका यूज़ करना है, क्योंकि हमने ये जो फेस मास्क बनाते हुए मुल्तानी मिट्टी का यूज़ किया है उससे हमारे स्किन पर थोड़ा सा ड्राइनेस आता है, तो उसे बैलेंस करने के लिए रॉ मिल्क का हम इसमें यूज़ करेंगे पेस्ट बनाने के लिए।
सभी चीज़ों को अच्छे से फेंट लेना है। ये हमारा फेस मास्क बिल्कुल बनके तैयार है। इसे अप्लाई करने की प्रोसेस हम देख लेते हैं। ये जो फेस मास्क हमें स्किन पर अप्लाई करना है, इसे अप्लाई करने की प्रोसेस थोड़ी सी अलग से है। सबसे पहले स्किन को क्लीन कर लेना है, मतलब फेस वॉश कर लेना है। उसके बाद हमें डीप क्लिनजिंग करना है, तो थोड़ा सा रॉ मिल्क मतलब कच्चा दूध लेना है, पूरे स्किन पर कॉटन बॉल की मदद से इसे लगा लेना है और हल्के हल्के दो मिनट के लिए मसाज करना है। फिर इसी कॉटन बॉल की मदद से इसे वाइप कर देना है, तो जो भी ओपन पोर्स में धूल मिट्टी के कण होते हैं अच्छे से रिमूव हो जाते हैं, डीप क्लिनजिंग हो जाती है। उसके बाद ये जो फेस मास्क हमने बनाया है, थोड़ा सा हमारे उंगलियों पर लेंगे, पूरे स्किन पर इसे अप्लाई कर लेंगे, स्प्रेड कर लेंगे और हल्के हल्के इसे दो मिनट के लिए रब कर लेना है, तो ये एक स्क्रबर का काम भी कर देता है। फिर बाद में इसे पूरे चेहरे पर अप्लाई कर लेना है। ये जैसे भी सूखने लगता है, ड्राई होने लगता है, तो फिर से हमें रॉ मिल्क लेना है, कॉटन बॉल की मदद से इसे थोड़ा-थोड़ा गीला कर देना है ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर होता है वो हमारे स्किन के अंदर जा सके और इसके जो भी इफ़ेक्ट होते हैं, जो मुलेठी पाउडर का हमने यूज़ किया है, वो हमारे स्किन को अंदर से अच्छे से रिपेयर कर सके। पाँच मिनट के बाद जैसे भी ड्राई होने लगता है तो हल्के हल्के फिर से हमें रॉ मिल्क स्किन पर अप्लाई कर देना है। फिर से दूसरे फाइव मिनट के बाद फिर से ये प्रोसेस करनी है। ट्वेंटी मिनट्स तक ये फेस मास्क हमारे स्किन पर हमें लगा के रखना है। ड्राई होने के बाद इसे हमें नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। एवरी डे ये प्रोसेस हमें अप्लाई करनी है। रेगुलर सेवन डेज तक ये प्रयोग आप करेंगे तो आपके जो भी दाग होते हैं उसे लाइट बनाने में मुलेठी पाउडर, ये तीनों जो इंग्रेडिएंट हमने कस्तूरी हल्दी, मुल्तानी मिट्टी सारे एक साथ मिल जाते हैं, तो ये हमारे स्किन पर अच्छे से वर्क करने लगते हैं। लास्ट में फेस मास्क वॉश करने के बाद रेगुलर का मॉइस्चराइजर अप्लाई करना भूलना नहीं है। अब हम देखेंगे कि ये ayurvedic medicine मुलेठी पाउडर हमें किस प्रकार से लेना है, कैसे पीना है। ये एक हर्ब माना जाता है, आयुर्वेद में इसका एक अलग ही महत्व पाया जाता है। इसमें ढेर सारा फाइबर होता है, प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है, एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। ये हमारे स्किन ग्लो बढ़ाने के साथ-साथ सभी प्रकार के दाग मिटाने के साथ-साथ ये हमारे कई हेल्थ इश्यूज क्लियर करने में हेल्प करता है। ये मोटापा भी क्लियर करता है। मैंने तो इसे कोल्ड कफ या फिर मेरा थ्रोट, थ्रोट इन्फेक्शन जो भी था उसे क्लियर करने के लिए यूज़ किया था, लेकिन मेरे स्किन ग्लो बढ़ाने में इसके मुझे बेस्ट रिजल्ट मिले। जो सिंगर होते हैं या टीचर्स लोग होते हैं उनका गला बैठ जाता है तो वो ज़्यादातर इसे यूज़ करते हैं। गैस्ट्रिक इश्यूज, एसिडिटी, कब्ज़ को दूर करने में भी हेल्प करता है, बेहतरीन रिजल्ट देता है हमारे ओवरऑल हेल्थ को क्लियर करने में। इसे यूज़ करने का तरीका, एक कप पानी लेना है, एक स्पून मुलेठी पाउडर इसमें ऐड कर देना है और टेन मिनट्स के लिए इसे साइड में रख देना है। फिर बाद में इसे अच्छे से फेंट लेना है, फिर इसे पीना है। रात में सोने से पाँच मिनट पहले आप इसे पी सकते हैं, दिन भर में दो टाइम भी ले सकते हैं। मॉर्निंग में नाश्ते के हाफ आवर के बाद आप इसका यूज़ कर सकते हैं।
रेगुलर कुछ दिनों तक आप इसे यूज़ करते हैं, पीते हैं तो आपके सारे pigmentation के दाग मिटाने में, किसी भी प्रकार के ज़िद्दी दाग, स्किन पर जो भी दाग है उसे क्लियर करने में, स्किन ग्लो बढ़ाने में इसके बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। आप अगर एक से डेढ़ महीना इसका यूज़ करते हैं तो आपको स्किन में बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। जब भी आप इसका यूज़ करते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.